दोस्तों नमस्कार, एक छोटा सा वीडियो है। बहुत बच्चों ने मुझे मैसेज पूछ लिया और शायद बच्चे भ्रमित हैं। मुझे लगा कि शायद इस वीडियो के बाद में आपकी ये जो शंका है आपके मन में वो कम्प्लीटली ख़त्म हो जाएगी। आप लोगों के मन में आता है कि सर कॉलेज प्रोफेसर जो assistant professor की जो भर्ती परीक्षा जो आगामी 2023 में यानी कभी भी जिसका विज्ञापन आ सकता है, सबसे पहले प्रस्तावित भर्ती मानी जाती है, लेकिन वो कहाँ अटकी पड़ी है, उसकी फाइल कहाँ अटक गई, जबकि हमें पता था कि उन्नीस सौ बावन पदों के लिए assistant professor भर्ती परीक्षा आने वाली है। उसको लेकर एक बड़ा सवाल जो बच्चे बार बार मुझे पूछते हैं, यद्यपि मैंने पहले इस पर वीडियो बनाया था, उसमें चर्चा की थी, लेकिन आज के इस वीडियो में दोबारा से मैं इसको डिस्कशन करके बता रहा हूं। सर गार good academic record ये क्या वर्तमान भर्ती में लागू है क्या? ठीक है, लागू है या नहीं है, याद रखना। देखिए good academic record ये शब्द जो चर्चित हुआ था, ये जो हमारी वाली भर्ती हुई थी जिसमें मेरी सातवीं रैंक आई थी, याद रखना, उसमें बड़ा चर्चित था और बहुत सारे लोग इससे बाहर हो गए थे। यानी दसवीं और बारहवीं में आपके पिचपन परसेंट, ठीक है ना, दसवीं बारहवीं में फिफ्टी परसेंट एग्रीगेट होने चाहिए और इसमें किसी प्रकार का जो है वो ग्रेस वगैरह, सप्लीमेंट्री वगैरह, अनुग्रह अंक जो है वो नहीं होने चाहिए। ये था एग्रीगेट दसवीं बारहवीं का। और बीए में कम से कम पचास परसेंट मिनिमम होने चाहिए, ठीक है, एमए में पचपन परसेंट था ही, याद रखना। तो ये हमारे टाइम बहुत चर्चित रहा था और बहुत सारे बच्चे उस समय बाहर हो गए थे। अब जो 2020 में आप 21 में जो भर्ती निकली है, जिसके अभी ज्वाइनिंग हुई है, याद रखना, उस भर्ती में हमारे वाले इस good academic record को कंप्लीटली इन्होंने हटा दिया। यद्यपि एक लाइन इन्होंने जरूर जोड़ रखी है, तो उस गार के नाम ने गुड एकेडमिक रिकॉर्ड के नाम से यदि आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो गलत है, याद रखना। वर्तमान में जो गुड एकेडमिक रिकॉर्ड आपकी जो भर्ती में आएगा या जिस लाइन का जिक्र होगा, यानी गुड एकेडमिक रिकॉर्ड जो हमारे समय था वो कंप्लीटली हट चुका है। यहां आपकी जो भर्ती अभी आने वाली है इसमें गुड एकेडमिक रिकॉर्ड का मतलब यह है कि आप जो आपकी एमए है, मास्टर डिग्री है, उसमें आपके पिचपन परसेंट नंबर होने चाहिए। और ये हम सबको पता है नेट की जो क्वालिफिकेशन है वही गुड एकेडमिक रिकॉर्ड है आरपीएससी में, याद रखना। पहले हमारे टाइम में अलग शर्तें थी, अब आपकी जो नेट की एलिजिबिलिटी है वही है, आपकी नेट और सेट हो गई, इसका मतलब आपके गुड एकेडमिक रिकॉर्ड लागू ही नहीं हो रहा, क्योंकि आपने ऑलरेडी उसको फॉलो कर लिया तभी आपकी सेट हुई है, अन्यथा आपकी ना सेट होगी ना नेट होगी, याद रखना। इसलिए माइंड में ही मत रखना कि आपकी नेट और सेट होगी अब गुड एकेडमिक रिकॉर्ड के बारे में आपको जानना है, कुछ नहीं जानना, आप तो फॉर्म भरिए और आप योग्य हैं। तो एमए में पचपन परसेंट होने चाहिए। इसमें भी आपको पता है एससी, एसटी, ओबीसी, एमबीसी, ठीक है, और निशक्त जन जो दिव्यांग बच्चे हैं, याद रखना, इन सब कैटेगरियों को फाइव परसेंट छूट है, यानी पचास परसेंट वाले आपको पता है कि नेट सेट दे सकते हैं, आपको ऑलरेडी पता है। और ग्रेजुएशन में, बीए में जो हमारे टाइम में दस और बारहवीं के अंतर्गत परसेंटेज चाहिए होती थी, उसको कंप्लीटली इन्होंने हटा दिया, मतलब जीआर good academic record हटा दिया है, चाहे आपने पास कर रखा हो, आप सही है। ग्रेजुएशन में इन्होंने लिखा है फोर्टी फाइव परसेंट, पैंतालीस परसेंट। अब पैंतालीस तो आपको पता है सभी के आ ही जाते हैं, तभी तो बीए होगी, वरना क्या बीए होगी। पैंतालीस में भी इन्होंने कर रखा है कि जो ये एससी, एसटी, ओबीसी, एमबीसी निशक्त जन जो भी कैटेगरियां हैं, रिजर्व्ड कैटेगरियां, यानी इसमें ईडब्ल्यूएस नहीं है, बस आप ये मान लो ईडब्ल्यूएस और जनरल को छोड़ के बाकी सब आ गया, तो ईडब्ल्यूएस और जनरल वालों को फायदा नहीं है इसमें पांच परसेंट में, ठीक है, चाहे वो बीए की परसेंटेज हो चाहे एमए की परसेंटेज हो। इसमें भी इनको पांच परसेंट की छूट दे रखी है रिजर्व्ड कैटेगरी को, यानी जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए एमए में पचपन परसेंट और बीए में पैंतालीस परसेंट चाहिए, जो ऑलरेडी आपको पता ही है कि आपके नेट सेट तभी होगी। बाकी रिजर्व्ड कैटेगरियां इनको एमए और बीए की परसेंटेज में पांच परसेंट की छूट दे रखी है। ये good academic record है, यानी कुछ भी नहीं है, आप गार को भूल जाइए। गुड एकेडमिक रिकॉर्ड के नाम पे कंफ्यूजन पालने की आवश्यकता नहीं है। गुड एकेडमिक रिकॉर्ड कंप्लीटली समाप्त हो चुका है। केवल जो आपके नेट की एलिजिबिलिटी है जिसमें एमए और बीए में चाहिए वही इन्होंने रखी है। बाकी चीजें क्या हैं आपको पता है। आयु कितनी होनी चाहिए, इक्कीस से चालीस वर्ष एज होनी चाहिए, तो आपको पता ही है इक्कीस से चालीस वर्ष की एज होनी चाहिए। इसमें भी अलग-अलग कैटेगरी में एज में छूट है कि रिजर्व्ड कैटेगरियों के पुरुषों के लिए पांच वर्ष की छूट है, अनरिजर्व्ड जैसे जनरल और ईडब्ल्यूएस की महिलाओं के लिए भी पांच वर्ष की छूट है, और जो रिजर्व्ड कैटेगरी की महिलाएं उनके लिए दस साल की छूट है। विधवा और परित्यक्ता के लिए आयु की कोई लिमिट नहीं है। प्रतिरक्षा की जो लोग हैं उनके लिए पचास वर्ष एज लिमिट है। तो लगभग आपको जो अन्य भर्तियों में एज में रिलैक्सेशन होता है वही इसमें। मान लो कि भर्ती में दो साल हो गए भर्ती नहीं आई है और कोई दो हज़ार तेईस में जाके, जुलाई दो हज़ार तेईस में जाके ओवर एज हो रहा है, तो वो जो भर्ती नहीं आई है बीच में उतना जो समय उसका दो तीन साल का जो छूट होती है वो वैसे मिल जाएगी। और मान लीजिए आपने अपनी कैटेगरी में एज का रिलैक्सेशन ले लिया है, तो याद रखना जब आप मेरिट में आएंगे तो मेरिट में केवल अपनी कैटेगरी की सीट का ही लाभ ले सकते हो आप, जनरल कैटेगरी का लाभ नहीं ले पाओगे यदि आपने एज में छूट ले ली है तो। नहीं लिए तो कोई बात नहीं है, आप रोटेशन में आप जनरल की सीट पे जाते हो वो चले जाओगे। ये थोड़ा सा चेंज है, याद रखना, इसको माइंड में रखना है।
पैटर्न मैंने एग्जाम का पहले ही बताया हुआ, assistant professor परीक्षा का तीन पेपर होते हैं। फर्स्ट सेकंड आपका सब्जेक्ट का होता है, थर्ड आपका जीके का होता है। फर्स्ट और सेकंड में पिचहत्तर पिचहत्तर क्वेश्चन आते हैं, सेवेंटी फाइव सेवेंटी फाइव इन दोनों में सब्जेक्ट में, और थर्ड पेपर में पचास, ठीक है। यानी टोटल जो है वो दो सौ नंबर का ये आपका रिटन एग्जाम होता है। थर्ड पेपर बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, अवनी पे भी हमने इसका कोर्स जारी कर रखा है, ठीक है। इसमें इकोनॉमिक्स का बड़ा पार्ट है, कॉन्स्टिट्यूशन का बड़ा पार्ट है, राजस्थान हिस्ट्री कला संस्कृति का बड़ा पार्ट है, अच्छा पार्ट है, इसको बहुत अच्छे से करिएगा, याद रखना। इसमें लीड ले जाओगे, क्योंकि हमारे टाइम में सबसे पहले यही हुआ था। अब ये ऑनलाइन हुआ था, हो सकता है आपके टाइम ऑफलाइन हो जाए, ऑनलाइन ऑफलाइन, और ये दोनों सब्जेक्ट के हैं, ठीक है। बहुत ईजी सा पैटर्न है, कुछ भी नहीं है, मैं तो मानता हूँ आसान भर्ती प्रक्रिया है। यदि दो सौ नंबर में अच्छी लीड ले गए, उसके बाद आपको तीन गुणा में चौबीस नंबर के इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। ये इंटरव्यू होता है, तीन गुणा को बुलाया जाता है। और चौबीस नंबर में ये है याद रखना, यदि आपके रिटर्न में बहुत अच्छे हैं तो आपको किसी सिफारिश की जरूरत नहीं, अपने आप हो जाता है, कॉन्फिडेंस का होता है। अन्यथा हो सकता है यदि आप गिनती के नंबर रिटर्न में आए तो आपको इंटरव्यू के लिए क्या क्या करना पड़ेगा आप जानो, और वर्तमान आरपीएससी की सिचुएशन आप देख ही रहे हो क्या हालात है, ठीक है। तो कोशिश करें कि रिटर्न में बहुत अच्छे नंबर लेके आए दो सौ में, ताकि आपको इंटरव्यू पे निर्भर नहीं रहना पड़े। इंटरव्यू चौबीस नंबर का होता है। नॉर्मली यदि ये जैसे करप्शन वर्तमान में चल रहा है उसको देख के लगता है कि छः सात नंबर भी दे सकते हैं चौबीस में से, और यदि ईमानदारी से करते हैं तो बारह तेरह नंबर जरूर देते हैं इंटरव्यू में, और यदि रिटर्न में अच्छे हैं तो आपको बारह तेरह चाहिए होते हैं, आराम से सिलेक्शन हो जाता है। तो ये पूरी प्रोसेस होती है assistant professor की। बहुत जल्दी विज्ञापन आने वाला है। good academic record को लेकर मैं फिर बोल रहा हूँ, कुछ भी नहीं है। एमए और बीए की जो परसेंटेज है नॉर्मली नेट सेट के लिए होती है वही है, तो तनाव नहीं लें, मस्ती के साथ आप प्रिपरेशन करें। यदि आप ऑलरेडी जॉब में हैं तो आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटीज है, अन्यथा आप ग्रेड फर्स्ट या ग्रेड कॉलेज लेक्चर इन दोनों को साथ लेके भी चल सकते हैं। तो thank you very much.